जी, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel success talks with kannu पे। तो बच्चे आज आप करेंगे साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। सारे के सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि आपको पता है कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ही आप करवाते हैं, ज़्यादा उसमें ये है कि भी बच्चों को घुमा फिरा की बातें नहीं करते। तो यहाँ पे देखिए आपने साइंस का और एक जीके का एक बैच भी शुरू कर रखा है, एक सौ निन्यानवे रुपये का बैच है, ठीक है। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है ऐप का, 360 जॉब target ऐप है, कॉन्टैक्ट नंबर भी दे रखा है अठानवे एक सौ छब्बीस तीस एक सौ बासठ, आप कॉल करके पूछ सकते हैं। और ऐप का लिंक दे रखा है, group d के नाम से, hssc group d के नाम से बैच है, आप परचेज कर सकते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, सबसे पहले तत्वों का वर्गीकरण, वर्गीकरण किसने किया था? सबसे पहले तत्वों का वर्गीकरण किसने किया था? Who classify, classify elements first, यानी कि सबसे पहले तत्व, जैसे कि पीरियोडिक टेबल में आप तत्व देखते हो ना, अरेंज किए हुए हैं, एलिमेंट्स अरेंज किए हुए हैं, तो वो सबसे पहले किसने किया था? सबसे पहले किया था डोबरेनियर ने। किसने किया था? डोबरेनियर, यानी डोबरेनियर, ठीक है, डोबरेनियर ने किया था। किसने क्या दिया था आपसे पूछा जाए पेपर में बच्चे, त्रिक का सिद्धांत किसने दिया था? क्या पूछा जाए आपसे, त्रिक का सिद्धांत किसने दिया था? आपसे पूछा जाए लॉ ऑफ ट्रायड्स किसके द्वारा दिया गया था? लॉ ऑफ ट्रायड्स किसके द्वारा दिया गया था? त्रिक का सिद्धांत किसने दिया था? तो बच्चे त्रिक का जो सिद्धांत दिया गया था वो किसके द्वारा दिया गया था? डोबरेनियर का ही दिया गया था, क्योंकि इसने तीन तीन, तीन तीन एलिमेंट्स के क्या बनाए थे, ग्रुप बनाए थे, तीन से क्या बना, त्रिक। समझ में आई है? इसने काम किस पे किया था? परमाणु द्रव्यमान पे। कहने का मतलब ये है कि परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में क्या लिखोगे बच्चे, परमाणु द्रव्यमान के, द्रव्यमान के बढ़ते क्रम पे, क्रम पे तत्वों को अरेंज किया था। परमाणु द्रव्यमान के, परमाणु द्रव्यमान क्या होता है बच्चे? एटॉमिक मास। क्या होता है? एटॉमिक मास। क्या होता है बच्चे ये? ये होता है एटॉमिक मास। क्लियर है इतनी बात? क्या होता है? एटॉमिक मास होता है। एटॉमिक मास और एक होता है एटॉमिक नंबर। मैंने हर वीडियो में जब भी जिक्र आया है बताया है कि एटॉमिक मास क्या होता है, एटॉमिक नंबर क्या होता है। ये होता है हिंदी में परमाणु संख्या, परमाणु संख्या, और ये होता है परमाणु द्रव्यमान। परमाणु द्रव्यमान क्या होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या किसी भी तत्व में, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की जो संख्या है, न्यूट्रॉन की जो संख्या है वो क्या कहलाती है? आपकी परमाणु द्रव्यमान कहलाती है। उसी टाइप से आपसे पूछा जाए एटॉमिक नंबर क्या है, तो बताओगे इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन की संख्या, इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन की संख्या। अब यहाँ पे एक चीज नोटिस कीजिए, यहाँ पे मैंने और लगाया है, मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को जब आप जोड़ेंगे तो आपके पास में एटॉमिक मास आ जाएगा, परमाणु द्रव्यमान आ जाएगा। लेकिन अगर आप इलेक्ट्रॉन या यानी कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन किसी भी तत्व में बराबर होते हैं, या तो आप इलेक्ट्रॉन को काउंट कर लीजिए या आप प्रोटॉन को काउंट कर लीजिए, तो आपके पास में क्या आ जाएगी? परमाणु संख्या आ जाएगी। तो आज की जो पीरियोडिक टेबल है, मतलब जो आप पढ़ते हैं वो परमाणु संख्या के बढ़ते हुए क्रम पे व्यवस्थित है, जो कि मोजले का नियम है। किसका नियम है? मोजले का। यानी आपसे पेपर में पूछा जाए वर्तमान पीरियोडिक टेबल में, वर्तमान आवर्त सारणी में किसका नियम लगा हुआ है, तो आप क्या बताएंगे कि मोजले का नियम लगा हुआ है। किसका नियम लगा हुआ है? मोजले का। लेकिन बच्चे इससे मोजले से पहले जितने भी साइन, अ, मतलब कि साइंटिस्ट आए थे, चाहे डोबरेनियर ने सबसे पहले किया था, उसके बाद में न्यूलैंड आया, उसके बाद में मेंडलीफ आया, सबने परमाणु द्रव्यमान पे काम किया, उनकी पीरियोडिक टेबल जो है सफल नहीं हो पाई। समझ में आई इतनी बातें? तो वर्तमान जो पीरियोडिक टेबल है वो परमाणु संख्या पर निर्धारित है। अब और क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, अष्टक का सिद्धांत किसने दिया था? अष्टक का सिद्धांत ये पीरियोडिक टेबल का ही है, ठीक है। लॉ ऑफ ऑक्टेव्स किसके द्वारा दिया गया था? क्या पूछा जाए बच्चे, लॉ ऑफ ऑक्टेव्स किसके द्वारा दिया गया था? तो ये न्यूलैंड ने दिया था, न्यूलैंड ने दिया था। लॉ ऑफ ऑक्टेव किसने दिया था? न्यूलैंड ने। यानी कि संगीत के जैसे सात सुर होते हैं ना, सा रे गा मा पा धा नी, तो जो आठवां होगा वो क्या होगा? रिपीट, यानी कि पहला और फिर उसके बाद में आठवां रिपीट होगा। उसी टाइप से इसने बोला, न्यूलैंड ने क्या बोला कि पहले एलिमेंट जो होगा ना, उसके बाद जो आठवां एलिमेंट होगा, पहले एलिमेंट की प्रॉपर्टीज जो है वो आठवें के साथ क्या खाएंगी, मैच खाएंगी। तो पेपर में क्वेश्चन पूछा जाए कि संगीत के साथ सुर, सुरों के साथ में तत्वों को किसने कंपेयर किया था, किसने कंपेयर किया था, तो क्या बताएंगे जी, न्यूलैंड ने किया था। और इसको न्यूलैंड का अष्टक का सिद्धांत बोलते हैं। काम इसने भी किस पे किया था, परमाणु द्रव्यमान पे। किस पे काम किया था, परमाणु द्रव्यमान पे इसने काम किया था। होप सो आप इतनी बातें समझ गए होंगे, ठीक है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा।
नेक्स्ट पॉइंट है बच्चे हमारा, आपसे पूछा जाए कि अपनी आवर्त सारणी में, अपनी पीरियोडिक टेबल में, अपनी आवर्त सारणी में खाली जगह तत्वों के लिए, यानी कि नए खोजे जाने तत्वों के लिए खाली जगह किसने छोड़ी थी, यानी कि एम्प्टी स्पेस। इसने बोला कि भाई नए तत्व आएँगे तो यहाँ रखे जाएँगे, ठीक है। किसने अपनी पीरियोडिक टेबल में आवर्त सारणी में खाली जगह छोड़ी, एम्प्टी स्पेस छोड़ा, तो नाम किसका आएगा? मेंडलीफ का। किसका नाम आएगा? मेंडलीफ का। आपसे पूछा जाए सबसे पहले पीरियोडिक टेबल किसने बनाई, सबसे पहले आवर्त सारणी किसने बनाई, तो सबसे पहले बच्चे आवर्त सारणी किसने बनाई थी, तो नाम किसका आएगा? मेंडलीफ का ही बनाएगा। सबसे पहले आवर्त सारणी बनाने का काम मेंडलीफ का, लेकिन सबसे पहले तत्वों को अरेंज, वैसे ही एक तरीके से अरेंज करने का काम जो किया था वो किसने किया था? डोबरेनियर ने किया था। किसने किया था? डोबरेनियर ने। लेकिन सबसे पहले आवर्त सारणी किसने बनाई थी बच्चे? मेंडलीफ ने बनाई थी। किसने बनाई थी? मेंडलीफ ने। उसके बाद में चलो नेक्स्ट पॉइंट अब अगर आप देखें यहाँ पे, तो आपसे ये पूछा जाए कि सबसे पहले, सबसे पहले आवर्त सारणी में वर्ग और समूह किसने बनाए थे? आवर्त सारणी में वर्ग और, वर्ग और सबसे पहले आवर्त सारणी में वर्ग और आवर्त किसने बनाए थे? यानी कि कहने का मतलब है groups and periods, groups and, groups and periods किसने बनाए थे? देखो आवर्त सारणी में इस टाइप से जो लेटी हुई लाइनें होती हैं उनको क्या बोला जाता है? आवर्त। और इनकी संख्या एट प्रेजेंट कितनी है? सात। आपसे पूछा जाए कि एट प्रेजेंट वर्तमान में आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या यानी पीरियड्स की संख्या कितनी है? सेवन। लेकिन वर्ग जो ये खड़ी हुई लाइनें हैं इस टाइप से जो खड़ी हुई लाइनें हैं इनकी संख्या कितनी है? एटीन है, अठारह। कितनी है इनकी संख्या? अठारह है इनकी संख्या। समझ में आ गई इतनी बातें? सात ये आवर्त है और अठारह। लेकिन जब मेंडलीफ ने पीरियोडिक टेबल बनाई थी, सबसे पहले आवर्त और वर्ग इसी ने बनाए थे, तो मेंडलीफ की पीरियोडिक टेबल में जो आवर्तों की संख्या थी वो तो सात ही थी, लेकिन मेंडलीफ की पीरियोडिक टेबल में जो वर्ग थे बच्चे वो कितने थे? आठ। मेंडलीफ की पीरियोडिक टेबल में वर्गों की संख्या आपसे पूछी जाए तो आप कितने बताएँगे? मेंडलीफ की पीरियोडिक टेबल में वर्गों की संख्या जो थी वो कितनी थी? आठ थी। कितनी थी? आठ। समझ गए? उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। आपको मैंने ये तो बता ही दिया कि वर्तमान आवर्त सारणी जो है उसमें किसका नियम है? मोजले का। और तत्वों को जो वर्गीकृत किया गया है वो बढ़ते हुए परमाणु संख्या के आधार पर किया गया है, बढ़ते हुए परमाणु। और अगर आपसे मेंडलीफ का पूछा जाए कि मेंडलीफ ने तत्वों को किस टाइप से अरेंज किया था, तो मेंडलीफ ने किया था भाई बढ़ते हुए, मेंडलीफ ने किस पे किया था? बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के आधार पर। किसके आधार पर? बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के आधार पर किया था। किसने? मेंडलीफ ने।
समझ में आ गई बात नहीं? बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान पे किसने? मेंडलीफ ने। अब यहाँ पे एक चीज और देखते हैं आप, जो आवर्त सारणी में जीरो वर्ग है, जीरो वर्ग किसको बोला जाता है? जो अठारह नंबर वर्ग है ना, लास्ट वाला वर्ग, उसे जीरो वर्ग कहा जाता है। अब क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें जितने भी एलिमेंट्स हैं उनकी वैलेंसी जो है वो क्या है? जीरो है। ठीक है, इसमें जितने भी एलिमेंट्स हैं उनकी वैलेंसी, हिंदी में भी पेपर में वैलेंसी ही लिखा आएगा, टेंशन मत लो, वैलेंसी क्या है उनकी? जीरो ही है। समझ गए? क्लियर है इतनी? अब वो है कौन से कौन से? Helium, neon, argon, krypton, xenon और radon. Helium, neon, argon, krypton, xenon और radon. Helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडोन, ये सारे के सारे एलिमेंट्स हैं जो किसमें आते हैं? अठारह नंबर वर्ग में आते हैं, जिनको जी, जीरो वर्ग बोला जाता है क्योंकि इनकी वैलेंसी क्या जीरो। ठीक है, आप पढ़ेंगे क्यों है जीरो, ये नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे। ठीक है, इनकी क्यों है ये आप नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे अच्छे से। आज के लिए इतना ही। इस क्लास में, रिकॉर्डिंग क्लास में हम लाइव करेंगे क्लास को, जिसमें एमसीक्यू सीरीज रहेगी। आज के लिए इतना ही। ये फर्स्ट पार्ट था, सेकंड पार्ट भी जरूर देखना, पेपर में क्वेश्चन आया तो गलत नहीं होगा। समझ में आई इतनी बातें? और बैच परचेज करना हो तो 199 का बैच है, जिसमें थ्योरी प्लस एमसीक्यू रहेंगे इंडिया जी के और साइंस के। ठीक है, okay, thank you so much.